हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में। फ्रेंड्स, इस वीडियो क्लास में हम एक न्यू पैटर्न क्लोज टेस्ट को डिस्कस करेंगे और ये क्लोज टेस्ट सभी बैंकिंग एग्जाम्स के लिए और सभी SSC एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। इसमें हम कुछ बेसिक tricks सीखेंगे क्लोज टेस्ट को सॉल्व करने की, और इस पूरे वीडियो क्लास को आप ध्यान से देखें तभी आपको ये सारी tricks समझ में आएंगी। तो चलिए शुरुआत करते हैं। देख-, देखिए, ये है एक क्लोज टेस्ट और काफ़ी इंपॉर्टेंट ये क्लोज टेस्ट है। तो क्लोज टेस्ट में क्या होता है, जैसे जितने भी फिलर्स हैं, कभी भी, आ, कभी भी क्लोज टेस्ट को जैसे ही आप पढ़ते हैं वैसे ही सॉल्व करना शुरू नहीं करना चाहिए। पूरा क्लोज टेस्ट पढ़िए और यदि आपको लगता है कि टाइम नहीं है तो कम से कम 50% क्लोज टेस्ट आप जरूर पढ़िए और इसके थ्रू आपको क्लोज टेस्ट का आइडिया लगेगा क्लोज टेस्ट की थीम क्या है, क्लोज टेस्ट का टोन क्या है, क्लोज टेस्ट का टॉपिक क्या है, किस बारे में इसमें बात हो रही है। ठीक है, तो इस तरीके से इनको करना है। और कुछ tricks मैं आपको बताऊंगा यहां पर। देखिए, जैसे ये फिलर है, ठीक है, तो इसका जो बगल वाला वर्ड है, ये जो वर्ड है और ये जो वर्ड है, इस वर्ड को आपको इसके साथ कोरिलेट करके जरूर देखना है। यहां पर जो ब्लैंक है इसके साथ लेफ्ट हैंड साइड में ये वर्ड है और राइट हैंड साइड में जो वर्ड है, तो यहां से आपको एक फेयर आइडिया लगता है कि किस तरीके से क्लोज टेस्ट किया जा सकता है। क्योंकि यहां पर यदि नाउन है तो फिर एडजेक्टिव आएगा। ये अभी मैं बताऊंगा कि कैसे करना है आपको। यहाँ पर प्रपोजिशन है, कुछ पर्टिकुलर वर्ड्स होते हैं जो पर्टिकुलर वर्ड्स के साथ ही मैच होते हैं, तो प्रपोजिशन के थ्रू भी आपको आइडिया लग सकता है कि कौन सा वर्ड यहाँ पर अप्रोप्रिएट रहेगा। तो यहाँ से मैं पढ़ता हूँ, the interim result of Sunday presidential election in the Maldives have given the joint opposition candidate Ibrahim Mohamed Solih a victory. इस क्वेश्चन में हम क्या बता रहे हैं? इस क्वेश्चन में हम ये बता रहे हैं कि संडे का जो रिजल्ट आया है प्रेसिडेंशियल इलेक्शन का, और ये इलेक्शंस मालदीव में हुए हैं। The interim result of Sunday Sunday's presidential election in the Maldives have given the joint opposition candidate. Joint opposition के कैंडिडेट कौन है? इब्राहिम मोहम्मद सोली। तो इनकी क्या हुई है? विक्ट्री हुई है। विक्ट्री यहां पर क्या है? एक नाउन है, ये किसी भी चीज का एक नाम है, ठीक है। तो विक्ट्री के बगल में क्या वर्ड आएगा? विक्ट्री के बगल में एडजेक्टिव वर्ड आएगा। यहां पर एक एडजेक्टिव चाहिए आपको जो इस नाउन को मॉडिफाई कर सके, और ऐसा एडजेक्टिव चाहिए जो विक्ट्री वर्ड के साथ नेचुरली जाता है। आप देखते हैं इसके ऑप्शन, डिजायर्ड, होपफुली, सॉफ्ट और स्टिली। देखिए, होपफुली नहीं होगा क्योंकि ये एडवर्ब है, सॉफ्ट नहीं होगा, स्टिली नहीं होगा। सॉफ्ट भी एक एडजेक्टिव है, लेकिन सॉफ्ट विक्ट्री नाम की कोई चीज नहीं होती। अब दो वर्ड आपके सामने बचे, डिजायर्ड और रिसाउंडिंग। तो डिजायर्ड का मतलब क्या है कि जिस, जिसकी आपने इच्छा की थी, डिजायर्ड विक्ट्री। तो डिजायर विक्ट्री, देखिए हर, हर व्यक्ति जो भी कंटेस्ट करता है इलेक्शन के लिए वो डिजायर करेगा कि उसको, उसको जीत मिले। डिजायर्ड विक्ट्री एक कॉमन वर्ड होगा यहां पर, लेकिन हम यहां पर क्या बोल रहे हैं कि उसको एक शानदार विक्ट्री मिली है।
उसको, उनको एक शानदार विक्ट्री मिली है। तो यहां पर रिसाउंडिंग कहना ज्यादा अप्रोप्रिएट होगा। The interim result of Sunday president's election in the Maldives have given the joint opposition candidate Ibrahim Mohamed Solih a resounding victory in the direct contest with the Abdullah Yameen. तो यहां पर आपका आंसर क्या होगा? रिसाउंडिंग। यहां पर अब देखिए, यहां पर भी एक नाउन है अब्दुल्ला यमीन, ठीक है। तो अब्दुल्ला यमीन को इन्होंने हराया है इब्राहिम मोहम्मद सोली ने, और ये, ये हारे हैं और इब्राहिम जो है वो जीते हैं, ठीक है। Victory in the direct contest, जो इनकी कॉन्टेस्ट था, जो इनका कंपटीशन था वो किससे था? अब्दुल्ला यमीन से। तो अब्दुल्ला यमीन प्रॉपर नाउन है। यहां पर क्या चाहिए? नाउन से पहले हम क्या लगाते हैं? एडजेक्टिव लगाते हैं। तो अब्दुल्ला यमीन से पहले हम किस एडजेक्टिव को लगाएंगे? क्या हम हेल्दी लगाएंगे? हेल्दी अब्दुल्ला यमीन, कोई सेंस बन रहा है इसका? नहीं बन रहा। लेटर मतलब बाद वाला, कोई सेंस नहीं बन रहा। इनकम्बेंट, कल्प्रेट और ऑब्लिगेटरी। कल्प्रेट का मतलब अपराधी होता है, तो अब्दुल्ला यमीन अपराधी है ऐसा हम यहां पर नहीं बोल रहे हैं। हेल्दी है कि एक हेल्दी पार्टिसिपेंट से कंपटीशन करेंगे, इसका कोई सेंस नहीं बन रहा है। तो सही आंसर क्या होगा? देखिए, इनका जो इलेक्शन हुआ है वो किससे हुआ है? जो इनकम्बेंट अब्दुल्ला यमीन है, जो ऑलरेडी चार्ज में है, जो ऑलरेडी ऑफिस में है, उनके साथ इनका कंपटीशन हुआ है, उनके साथ कॉन्टेस्ट हुआ है। और इस कॉन्टेस्ट में इब्राहिम मोहम्मद को जीत मिली है और अब्दुल्ला यमीन हार गए हैं। तो जो हारा हुआ व्यक्ति है वो पहले ऑफिस में था, वो पहले चार्ज में था, ठीक है। अब उसको रिप्लेस किया जाएगा जीते हुए व्यक्ति के द्वारा। तो जो व्यक्ति ऑफिस में होता है, जो व्यक्ति चार्ज में होता है, उसको हम बोलते हैं इनकम्बेंट। इनकम्बेंट यहां पर आपका एक सही आंसर होगा। इनकम्बेंट एक एडजेक्टिव है, इनकम्बेंट अब्दुल्ला यमीन। जो ऑफिस में होता है, जो चार्ज में होता है, उसको हम बोलते हैं इनकम्बेंट, ठीक है। इस तरीके से इनको लॉजिकली इन क्वेश्चंस को करना होता है क्लोज टेस्ट में। The final result will be published by the election commission by September 30 and the current government will according to procedure hand over. अब देखिए इसमें आगे क्या है कि फाइनल रिजल्ट जो है वो इलेक्शन कमीशन के द्वारा पब्लिश किए जाएंगे। कब तक पब्लिश किए जाएंगे? सितंबर 30 तक। यहां पर एक वर्ड, ये प्रपोजिशन लगा है बाय सितंबर 30। बाय सितंबर 30 का मतलब होता है not later than, उसके आगे नहीं, उससे पहले या उस तक। तो बाय सितंबर 30 का मतलब है कि 30 तारीख तक या 30 तारीख से पहले, not later than. Bye का मतलब होता है not later than, ठीक है। Current government will according to procedure hand over. अब जो करंट गवर्नमेंट है वो किस चीज को हैंड ओवर करेगी? हैंड ओवर मतलब दूसरे व्यक्ति को देगी जो जीता हुआ है। क्या उसको चार्ज देगी, क्या उसको थ्रोन देगी, क्या उसको की देगी, क्या उसको विक्ट्री देगी, क्या उसको ऑब्लिगेशन देगी। देखिए थ्रोन क्या होता है? थ्रोन होती है राज सिंहासन या राजगद्दी। तो राजगद्दी या थ्रोन का जो वर्ड का हम यूज करते हैं वो, वो किंगडम के सेंस में हम यूज करते हैं, राजा महाराजाओं के सेंस में यूज करते हैं। तो राजा महाराजाओं की या रिया-, रियासतों की बात तो नहीं हो रही है इस पैसेज में। इस पैसेज में तो डेमोक्रेसी की बात हो रही है और डेमोक्रेसी में जो इलेक्शंस होते हैं उसकी बात हो रही है। तो थ्रोन कहना गलत होगा, ठीक है। Keys, hand over keys, hand over keys हम तब करते हैं जब अपना मकान हम बेच देते हैं किसी व्यक्ति को, या किराए का मकान से हम दूसरे व्यक्ति, दूसरे मकान में जाते हैं तो हम उसकी कीज मकान मालिक को दे देते हैं। तो कीज तो बिल्कुल ही गलत होगा। हैंड ओवर विक्ट्री कहना सेंसलेस होगा, हैंड ओवर ऑब्लिगेशन कहना सेंसलेस होगा। तो एक ही वर्ड बचा यहां पर, चार्ज। हैंड ओवर चार्ज और नवंबर 17, ठीक है, 30 तारीख को रिजल्ट आएगा और गवर्नमेंट जो इनकम्बेंट गवर्नमेंट है वो नवंबर 17 को चार्ज को हैंड ओवर कर देगी। It is immediately clear that Maldivians voters have in change. अब यहां पर क्या वर्ड आएगा? अब यहां पर देखिए मैंने बताया था आपको कि जो, अ, जो बगल में जो वर्ड्स हैं, एडजॉइनिंग वर्ड्स हैं, जैसे हैव और इन, इसके साथ इस वर्ड्स को, इस वर्ड को आपको कोरिलेट करना है। हैव का मतलब यह है कि यहां पर थर्ड फॉर्म आएगी। इनके साथ कौन सा वर्ड जुड़ सकता है? डेल्ट, सिग्नल, इंडेमनीफाई, अशर में केवल अशर वर्ड यहां पर जुड़ सकता है, क्योंकि अशर के साथ हम इन प्रपोजिशन का यूज करते हैं और अशर में ईडी भी लगा हुआ है। तो यहां पर अशर वर्ड पूरी तरीके से जस्टिफाई हो रहा है कि हैव के साथ यहां पर थर्ड फॉर्म चाहिए आपको और एक ऐसा वर्ड चाहिए जिसके साथ इन आए। तो अशर इन का मतलब क्या है? अशर इन का मतलब है किसी चेंज की शुरुआत करना, जो कि मालदीवियन वोटर्स ने यहां पर की है। तो अशर इन कहना यहां पर एकदम सही होगा। अशर इन चेंज, चेंज के सेंस में हम इस वर्ड को यूज करते हैं usher in. With 58% percent of the voters choosing Mister Solih of political affliction. अब फिफ्थ में देखिए, फिफ्थ में, फिफ्थ में आपके एडजॉइनिंग वर्ड्स कौन से हैं? ऑफ। तो ऑफ के साथ कौन सा वर्ड इनमें से जा सकता है? ऑफ के साथ केवल रिगार्डलेस जा सकता है, क्योंकि हम बोलते हैं रिगार्डलेस ऑफ। रिगार्डलेस ऑफ का मतलब है कि इस चीज को इग्नोर करते हुए, इस चीज को यदि हम नहीं भी माने तो भी ये चीज सही होगी। जैसे यदि मैं बोलूं कि everybody will be given a chance regardless of their gender, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि हर व्यक्ति को चांस दिया जाएगा, चाहे उनका जेंडर कुछ भी हो, चाहे वो मेल हो या फीमेल हो। तो रिगार्डलेस का यह मतलब होता है, रिगार्डलेस के बाद हम ऑफ लगाते हैं। तो यहां पर सही आंसर होगा आपका regardless. Maldivians have much to celebrate with the successful completion of the election. तो मालदीवियन के पास एक सेलिब्रेट करने का एक मौका है, एक चांस है, और इस इलेक्शन के कंप्लीशन के बाद।
तो ये सिंपल पैसेज है, सिंपल क्लोज टेस्ट, ज़्यादा टफ क्लोज, ज़्यादा टफ पैसेज ये नहीं है। और IBPS clerk में, प्री में, मेंस में इस तरह के पैसेज आपसे पूछे जा सकते हैं। सिंपल लॉजिक आपको अप्लाई करना होता है क्लोज टेस्ट में, और जो फिलर होते हैं, जो ब्लैंक होते हैं, उसके बगल वाला वर्ड आपको देखना होता है और उस बगल वाले वर्ड के साथ ब्लैंक को आपको कोरिलेट करना होता है। पार्ट ऑफ स्पीच की नॉलेज भी इसमें काम आती है, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कौन सा वर्ड नाउन है, और यदि नाउन है तो नाउन के साथ एडजेक्टिव जाएगा, ये आपको पता होना चाहिए। कहां पर एडवर्ब आएगा, किस वर्ड के साथ कौन सा प्रपोजिशन नेचुरली जाता है, ये भी इसमें आपको देखना होता है। जैसे आपको मैंने बताया कि रिगार्डलेस के बाद ऑफ आता है, अशर के बाद इन आता है। तो इन सारी tricks को यदि आप अप्लाई करते हैं तो किसी भी क्लोज टेस्ट को आप आसानी से कर सकते हैं। ठीक है, तो यहां पर मैंने इस क्लोज टेस्ट को एक्सप्लेन किया है, इसका फीडबैक आप जरूर मुझे ग्रुप में दीजिएगा, और कोई भी कमेंट है, कुछ भी चीज़ शेयर करना चाहते हैं तो इन नंबर्स के थ्रू मुझसे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। तो इस वीडियो क्लास में इतना ही, अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में। Thank you.